पाठ ग्यारह, Dilli ki sair.
भारत की राजधानी दिल्ली देश के दिल के समान है। दिल्ली आज ही भारत की राजधानी नहीं बनी, बल्कि पांडवों के काल से ही यह इस गौरव से सुशोभित रही है। समय समय पर इसका रूप, रंग तथा नाम बदलता रहा है। महाभारत काल में यह नगरी पांडवों की राजधानी इंद्रप्रस्थ के नाम से विख्यात थी। अलाउद्दीन खिलजी ने इसका नाम सिरी और बाद में तुगलकों ने तुगलकाबाद रखा। मेरे मामा जी दिल्ली में रहते हैं। उनके मुँह से दिल्ली की तारीफ़ सुन सुनकर मेरे मन में दिल्ली घूमने की बहुत इच्छा थी। चार दिन पूर्व ही मेरी वार्षिक परीक्षाएँ समाप्त हुई थीं। उस दिन शाम को पिताजी ने बताया कि अगले हफ़्ते हम लोग दिल्ली जा रहे हैं। यह सुनकर मेरी खुशी का ठिकाना न रहा। उन्होंने रिजर्वेशन पहले ही करवा लिया था। निश्चित समय पर हम लोग रेलगाड़ी द्वारा दिल्ली पहुँच गए। मेरे मामा जी स्टेशन पर पहले से ही खड़े थे। मैंने मामा जी को देखकर आवाज़ दी, उन्होंने मुझे देख लिया। थोड़ी देर में हम लोग मामा जी की कार में बैठकर उनके साथ चल दिए। घर पहुंचकर मामा जी ने बताया कि कल प्रातः ही हम लोग घूमने चलेंगे। मैं मामा जी से दिल्ली के प्रसिद्ध स्थानों के बारे में जानकारी प्राप्त करने लगा। मामा जी ने हमें बताया कि दिल्ली पुराने और नए रूपों का संगम है। दिल्ली दो भागों में बटी हुई है, नई दिल्ली और पुरानी दिल्ली। नई दिल्ली में संसद भवन, राष्ट्रपति भवन, इंडिया गेट आदि भव्य स्थल हैं। कृषि भवन, विज्ञान भवन, आकाशवाणी केंद्र और सुप्रीम कोर्ट नई दिल्ली की शान है। यहीं पर बिरला मंदिर भी है। माँ ने कहा।
हम लोग बिरला मंदिर देखने ज़रूर जाएँगे।
मैंने कहा, मामा जी, कुतुब मीनार भी तो यहीं पर स्थित है, हम वहाँ भी ज़रूर जाएँगे। मामा जी ने कहा हाँ मैं यहाँ के सभी प्रसिद्ध स्थानों को तुम्हें ज़रूर दिखाऊँगा। मम्मी ने पूछा।
यहाँ का प्रसिद्ध बाज़ार कौन सा है?
मामा जी ने बताया, चांदनी चौक दिल्ली का प्रसिद्ध बाज़ार है, जो पुरानी दिल्ली में स्थित है। पुरानी दिल्ली में ही लाल किला, जामा मस्जिद, हुमायूं का मकबरा आदि देखने योग्य इमारतें हैं। बातें करते करते मुझे न जाने कब नींद आ गई। अगले दिन हम लोग घूमने जाने के लिए तैयार हो गए। मैंने कहा, मामा जी, मैं तो पहले चिड़ियाघर घूमने जाऊँगा। ठीक है, पहले हम वहीं चलते हैं। मामा जी ने कहा, हम लोगों ने वहाँ पर विभिन्न प्रकार के पशु पक्षी देखे, फिर Buddha garden, Tal Katora garden, Mughal garden और रोशनारा बाग में घूमे, जो बहुत ही सुंदर विहार स्थल है। अगले दिन हम लोगों ने जामा मस्जिद, लाल किला और कुतुब मीनार देखी। लाल किला लाल पत्थरों से बना है, कुतुब मीनार सुंदर बाग बगीचों से घिरी हुई है, जो लोगों के मन को मोह लेती है। ये एक सुंदर पिकनिक स्थल भी है, यहीं पर हमने लोह स्तंभ भी देखा, जिसे चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य ने बनवाया था। मामा जी ने बताया कि इसकी एक विशेषता यह है कि सैकड़ों वर्षों के बीतने पर भी हवा, पानी और धूप का इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा। हम लोगों ने बिरला मंदिर, गौरी शंकर, सिखों का शीशगंज गुरुद्वारा और जैन मंदिर भी देखा। हम लोगों ने मेट्रो रेल का सफ़र भी किया। मेट्रो रेल का सफ़र बहुत ही रोमांचकारी था। इस प्रकार लगभग एक सप्ताह तक हम लोग दिल्ली में रहे और वहाँ के प्रसिद्ध स्थानों का मेट्रो रेल द्वारा भ्रमण किया। दिल्ली के सौंदर्य ने हम लोगों को मंत्र मुग्ध सा कर दिया। वहाँ से वापस आने का मन ही नहीं हो रहा था, लेकिन वापस तो आना ही था। हम लोग वापस आ गए। मेरी यात्रा बहुत सुखद रही। Dilli ki sair करने के पश्चात मुझे लगा कि वास्तव में ये अपने आप में बहुत ही निराली नगरी है। इसे दिल्ली अर्थात देश का दिल कहना उचित ही है।